नमस्कार दोस्तों, हमारे एक व्यूअर ने कमेंट किया है कि रेलवे में अप्रेंटिस करने के क्या benefit और क्या loss हैं और रेलवे में अप्रेंटिस करने के बाद कौन-कौन से रास्ते खुल जाते हैं, इस पे आप एक कंप्लीट जानकारी दीजिए। इससे पहले दोस्तों मैंने रेलवे में Apprentiship कर रहे हैं छात्रों से मैंने मिल के एक वीडियो कंप्लीट जानकारी दिया है और उस वीडियो को आप चाहे देख सकते हैं, ऊपर आई बटन में मिल जाएगा या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक आपको मिल जाएगा। तो चलिए आज हम यही जानते हैं कि रेलवे में Apprentiship करने के फ़ायदे और नुकसान क्या हैं और कौन-कौन से दरवाजे खुल जाते हैं। बहुत सारे बच्चे न जानने के कारण रेलवे में Apprentiship का फॉर्म भर देते हैं और उन्हें जानकारी कुछ नहीं रहता है कि रेलवे में Apprentiship क्या होता है। बहुत सारे बच्चे ये भी सोचते हैं कि तो ये जॉब हो गया, नहीं जॉब नहीं है। पहले होता था कि Apprentiship करने के बाद ग्रुप डी में जॉब मिल जाता था, नौकरी पक्की नौकरी हो जाती थी। लेकिन बाद में क्या हुआ कि अब छूट मिलने लगा। Apprentiship जो भी लड़का किया है उसको जो भी ग्रुप डी की वैकेंसी आएगी उसमें 20% का छूट रहेगा। वो कैसे छूट रहेगा? तो यानी मान लीजिए 100 वैकेंसी आती है तो 100 वैकेंसी में 20 सीट Apprentiship वालों के लिए रहेगा और 80 जनरल वालों के लिए रहेगा, यानी जनरल सभी के लिए रहेगा। तो ये रह गया फ़ायदा। सिर्फ अब फ़ायदे की बात किया जाए तो सिर्फ एक ही फ़ायदा है ग्रुप डी में। ग्रुप डी में ही उसको फ़ायदा मिलेगा, ना कि और कहीं जगह। ये आपके मन में कोई भी कन्फ्यूजन नहीं रहना चाहिए कि और भी जगह उसका फ़ायदा मिलेगा, ना technician में मिलेगा, ना एएलपी में मिलेगा, कहीं भी नहीं मिलेगा आपको। सिर्फ ग्रुप डी की जब वैकेंसी आएगी तो उसमें आपको benefit दी जाएगी। अभी तक हमने दोस्तों बात किया कि क्या benefit है। अब दोस्तों बात करते हैं कि इस एक साल के दौरान क्या loss हो जाता है। कोई भी छात्र जब रेलवे में Apprentiship करने आता है तो उसको एक साल के दौरान क्या लॉसेस झेलने पड़ते हैं। क्योंकि मैं Apprentiship वालों के साथ रहा भी हूँ, मेरे साथ भी कुछ Apprentiship वाले रहे हैं, मेरे साथ भी कुछ Apprentiship काम भी करते हैं, इसलिए दोस्तों मैं अच्छी तरह से आप लोगों को बता सकता हूँ। इस एक साल के दौरान दोस्तों उनके साथ एक बहुत बड़ी गलती हो जाती है। वो क्या है दोस्तों, इस एक साल के दौरान पढ़ाई को वो लोग कंटिन्यू नहीं कर पाते हैं। जिस तरह से दोस्तों student लाइफ में पहले Apprentiship करने से पहले student अपनी पढ़ाई को देखते हैं, उस तरह से यहाँ पे पढ़ाई नहीं संभाल पाते हैं। आप पूछिएगा कारण क्या है, तो कारण मैं बताता हूँ कि यहाँ पे दोस्तों Apprentiship करने के दौरान काम कराया जाता है और काम जो लड़का काम करेगा और पैसा, यानी यहाँ सैलरी भी दी जाती है, दस हज़ार के समथिंग में सैलरी दी जाती है, तो जो लड़का काम और पैसा देखेगा वह पढ़ाई को कंटिन्यू नहीं कर पाएगा। बहुत कम ही छात्र हैं जो पढ़ाई को अपना रेगुलर और अच्छी तरह से कंटिन्यू कर पाते हैं। यही loss है दोस्तों। और दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि ग्रुप डी में आना चाहें तो ग्रुप डी में ही सिर्फ आपको छूट मिलेगा, अन्यथा और कहीं नहीं। मेरे हिसाब से दोस्तों आप Apprentiship न करें, इससे अच्छा है कि आप जब जिस तरह से आप तैयारी कर रहे हैं जनरल कंपटीशन का, आप कंटिन्यू तैयारी करते रहें। दो साल तीन साल तक एक फोकस बना के रखें किस में जाना है आपको, आपका जॉब ज़रूर हो जाएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।